क्वेश्चन। कैसे पता करेंगे कि अगर आपको घबराहट हो रही है, एंजाइटी हो रही है, पसीना आ रहा है और छाती पे दबाव हो रहा है, तो कहीं आपको कोई हार्ट की रिदम प्रॉब्लम तो नहीं है या केवल एंजाइटी है। उसके लिए आपको अपनी पल्स देखनी होगी या आप एक डॉक्टर से, किसी डॉक्टर से अपनी पल्स चेक करवा सकते हैं। पल्स में आप अगर अपनी पल्स रोजाना चेक करेंगे, बेसिकली अंगूठे की सीध में जो लाइन आती है वहां से नीचे सेंटर से थोड़ा सा राइट अंगूठे की तरफ आप अगर तीन उंगली रखेंगे, हाथ ढीला छोड़ेंगे तो पल्स महसूस हो जाएगी। अब इस पल्स में अगर प्रॉपर अच्छी पल्स महसूस हो रही है आपको तो वो नॉर्मल है। अगर वो पल्स ही इरेगुलर है या बहुत तेज इरेगुलर रुक रुक के आ रही है तो रिदम प्रॉब्लम है, तब आपको तुरंत ईसीजी कराने की जरूरत है, अस्पताल जाने की जरूरत, दौड़ के जाने की जरूरत नहीं है, खुद दौड़ने की जरूरत नहीं है, खुद को आपने बैठ के जाना चाहिए। वैसी वो भी गलती एक उधर की गई थी कि जब केके को लेके गए अस्पताल तो वीडियो में दिखाया गया कि वो भी चलते हुए जा रहे थे। So he should have been carried by a wheelchair or something like that if he is feeling abnormal. Never heart attack हो रहे पेशेंट या हार्ट में फेलियर हो रहे पेशेंट, हार्ट में फिब्रिलेशन, घबराहट हो रहे पेशेंट को और चलाओगे तो हार्ट रेट बढ़ेगी, बढ़ेगी ना, उसको चलाना नहीं। नॉर्मल एंजाइटी में रिदम सेम रहेगी, हार्ट रेट बढ़ सकती है, रेट बढ़ी है, रिदम सेम है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लंबा सांस लो, that is important. Normal anxiety में हार्ट रेट बढ़ सकती है लेकिन रिदम सेम रहेगी। रिदम प्रॉब्लम कैसे होगी? रिदम प्रॉब्लम होगी, रुक गया ऐसे, और नॉर्मल में ये रहेगा। सो हार्ट रेट नॉर्मल है, रिदम प्रॉब्लम है, रुक रुक के पता चल जाएगा। रेगुलर पल्स देखने की अपनी आदत डालो, उसमें कौन सी बड़ी प्रॉब्लम।